असलाम आलेकुम दोस्तों इस वीडियो में बताऊंगा वीजा फैमिली मेंबर के एकस्पायर होने के बाद कितना फाइन पेर करना पड़ता है और आफ वीजे को कैसे एक्स्टेंड कर सकते हो वीडियो को पूरा देखिएगा तो दिखिए दो तरह के लोग होते है एक वो जो जान बुझ कि अपना फैमिली मेंबर का विजा को एकस्पायर करवा देते है और ओरिष्टे करवाते हैं अपने फैमिली मेंबर को जो लोग ऐसा करते हैं ये जुरम है शूधिय कर देते हैं और इस्टे करवाते हैं उनको पंदरा से लेके पचास हजा रियाल तक फाइन हो सकता है इसके अलावा छे महने का जेल की भी सजा हो सकती है या फिर यह दोनों हो सकता है और आपको डिपोर्ड भी कर दिया जाएगा अब बात करते हैं दूसरे की दूसरा कोई टे क्वेस्ट डाल रहे हैं नहीं हो रहा क्योंकि सब लोग तो यूटूब देखते नहीं यह न्यू चैनल देखते नहीं बहुत लोग अवेर नहीं तो ऐसा करते करते हैं बहुत लोग का वीजा एक्सपायर हो गया मैं खुद जावाजात में विजिट किया था तो देखा वह जावाजात का रूल है 700 रियाल आपको फाइन पेय करना पड़ेगा जिनका भी वीजा एक्सपायर हो गया क्योंकि अभी जावाजात कह रहा ट्यूटर में कोई भी ट्यूट कर रहा न कि अगर आपका फेमली मेंबर का वीजा एक्स्टेंड नहीं हो रहा आप उनको अपना घ चाशच ज्यादा है अपनिमेंट जो लोग लेके जाते हैं उनको करो करते हैं नहीं भी ले पार आपॉर्बिंट मेंड ऐसे भी जाओ फिर भी होग अलाव नाव करते हैं वहा पर देखिएगा जावाजात के बाहर में एग्सेंट्स रहते हैं धक्श्ल में वह लोगको वक प्रिवाजाद के तरफ से आपको एक महने का विजा, एक्स्टेंड हो जाएगा, या फिर हो सकता है 14 दिन का आपको एक्स्टेंशन मिले, डिपेंड करेगा आपके किस्मत के उपर, क्योंकि अभी कुछ लोगों को 14 दिन मिल रहा है, कुछ लोगों को 30 दिन का मिल रहा है, प्रिंट आउट निकाल लीजिएगा, अगर आपका family member बिमार थे, तो hospital का सारा documents ये सब आप ले के जाईएगा जावजात में, वो form के साथ में ये सारा paper आप submit करिएगा, किस्मत अच्छी रही तो आपका fine math हो सकता है, या फिर 500 भी आपको बोले हो सकता है, जावजात बोले 500 आप पे करो, या फिर 700 भी आपको पे करना पड़ सकता है, तो इस तरह से आप अपना family member का visa को extend कर सकते हैं, अगर वो expire भी है तो, अगर आप लोग दमाम में हैं, तो दमाम का मैं बता देता हूँ, मैं भी दमाम में रहता हूँ, रयान मस्जिद के पीछे में जावजात है, वहाँ पे जाईएगा, आप देखिएगा जो main road है, main road में जहाँ left side में, आगे में, रियाद बेंक का ATM है, वो route में आपको office मिलेगा, बहुत सारा agent लोग का, उनसे भी आप बात कर सकते हो, या फिर जो पीछे side से आप जाएँगे, जहाँ पे ground है जावजात का, जहाँ पे cricket खिलते हैं लोग, उधर भी रहते हैं, kenopi लागा के लोग, तो उनसे आप बात कर लेना, वो आपको सब कुछ कर लेंगे, आपको पर attention लेने की ज़रब लिए, तो इस वीडियो में इतना ही channel पर नहें, subscribe कर लीजिएगा, क्योंकि इस तरग informative videos आपको आगे भी मिलते वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया